Hello dear students, myself Gaurav, ranker JEE advance channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम लोग एक बहुत ही रिनोन, बहुत ही फेमस रीअरेंजमेंट के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है Baeyer-Villiger रीअरेंजमेंट या फिर Baeyer-Villiger ऑक्सीडेशन भी हम लोग उसको बोलते हैं। ठीक है, ऑक्सीडेशन या फिर रीअरेंजमेंट क्यों बोलते हैं वो हम लोग मैकेनिज्म में जब जाएंगे तो ऑब्वियसली क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो before I start Baeyer-Villiger rearrangement, let me ask you one question that if किसी ने आपको बोला कि आपको यहां से यहां से आ, ये बनाना है, ठीक है, यहां से आपको ये बनाना है, मतलब अल्डिहाइड से एसिड बनाना है बेसिकली, तो आपसे रिएजेंट के बारे में पूछा, ठीक है, कि क्या रिएजेंट यूज करोगे। आप बहुत इजीली बता सकते हो कि जैसे मान लेते हैं कि के एम एन ओ फोर है ना, K M N O four use कर लोगे, और भी बहुत सारे रिएजेंट्स हैं, तीन चार रिएजेंट हैं जो कि मतलब बहुत ही फ्रिक्वेंटली यूज होंगे और ये कन्वर्जन बहुत ही इजीली हो जाएगा। ठीक है, अगर अगले ही पल मैं ये बोल दूं कि हमारे पास अल्डिहाइड की जगह कीटोन है और हम बना क्या रहे हैं, एसिड की जगह एस्टर, ठीक है, हम ये बना रहे हैं, तब कोई रिएजेंट अगर पूछे कोई तो कि यहाँ पे रिएजेंट क्या होगा, यहाँ पे रिएजेंट क्या यूज करोगे कि कीटोन से एस्टर का फॉर्मेशन हो जाए। ठीक है, तो ऐसे केसेस के लिए, ऐसे कन्वर्जन्स के लिए हम लोग पढ़ते हैं Baeyer-Villiger ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ठीक है, ये बेसिकली क्या है कि अगर आप यहां से एक ये कन्वर्जन देखो ना तो एक आपको आइडिया मिलेगा, ठीक है, कि ऑक्सीजन जो है ये जिसकी वजह से हम लोग इसको ऑक्सीडेशन बोल रहे हैं, ऑक्सीडे जो ऑक्सीजन एटम है ये इन दोनों बॉन्ड के बीच में कहीं इंसर्ट हो जा रहा है, मतलब this is the kind of insertion of oxygen between carbon, carbonyl carbon and one of the substituent. ठीक है, between carbonyl carbon and one of the substituent. मान लेते हैं कि यहाँ पे सी और आर डैश के बीच में इंसर्ट हो गया ऑक्सीजन। ठीक है, एक तो ये हो गया। अब ऑक्सीजन का इंसर्शन मतलब किसी मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, वो ऑब्वियस सी बात है कि वो ऑक्सीडेशन होता है, इस वजह से हम लोग इसको ऑक्सीडेशन भी बोलते हैं। ठीक है, अब रीअरेंजमेंट, कहीं कहीं हम लोग इसको Baeyer-Villiger रीअरेंजमेंट भी बोलते हैं। रीअरेंजमेंट क्यों बोलते हैं वो भी हम लोग अभी आगे देखते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि बेसिकली कीटोन से कीटोन से हम लोग का एस्टर का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, एस्टर का फॉर्मेशन होता है, एस्टर का फॉर्मेशन। ठीक है, और ये जो रिएजेंट्स होते हैं, हमने देखा रिएक्टेंट देखा, प्रोडक्ट देखा, अब रिएजेंट की बारी है। रिएजेंट्स इसमें बेसिकली पर ऑक्सी एसिड्स होते हैं। ठीक है, पर ऑक्सी एसिड्स होते हैं। शायद आप लोगों के लिए ये नाम पहली बार होगा, जिन लोगों ने ये Baeyer-Villiger अभी तक नहीं पढ़ा होगा तो उसके लिए ये नाम पहली बार होगा। पर ऑक्सी एसिड्स होते हैं या फिर पर ऑक्साइड्स होते हैं। ठीक है, पर ऑक्साइड्स, आइए देखते हैं कि परऑक्सी एसिड्स क्या क्या होते हैं, कितने तरह के होते हैं। तो मैं आपको बता दूं जस्ट फॉर your knowledge कि जिनको नहीं पता है उनको, जिनको पता है वेल एंड गुड। आगे बढ़ते हैं, परऑक्सी एसिड्स क्या होते हैं, जैसे कि ये C S three C double bond O O O और एच, ठीक है, ये एक तरह का परऑक्सी एसिड है। या फिर यहीं पे अगर मैं इसको चेंज करूं, थोड़ा सा क्लिनजिंग एफ है ये, ठीक है, अगर मैं इसको चेंज करूं F three C C double bond O O O H, ये भी एक परऑक्सी एसिड है, ठीक है। और, और इसके बाद एक होता है M C P B A, ठीक है, जिसका full form meta chloro perbenzoic acid, ठीक है, ये हो गया। और जैसे परऑक्साइड में यहाँ पे Baeyer-Villiger में हमें एच टू ओ टू भी यूज हो जाता है बहुत ईजिली, एच टू ओ टू भी यूज हो जाता है। अब आप इन सब में देखें, बेसिकली इन दोनों एसिड्स में देखें, पर एसिड जिनको हम बोल रहे हैं, या फिर इसको भी अगर एलाबोरेट करके लिखोगे तो इसमें भी ऐसा ही कुछ स्ट्रक्चर आएगा। मतलब ऐसा स्ट्रक्चर का मतलब ये वाला जो यूनिट है ना, ये वाला जो यूनिट है, ये, ये इसमें, इसमें और इसमें भी आएगा, इसमें भी आएगा कॉमन, मैं अभी ड्रॉ करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। और, और भी ज़्यादा स्पेसिफिक तरीके से बात किया जाए ना, तो इन सब में, इन सब में including H two O two, including H two O two, ये जो परऑक्साइड बॉन्ड है, ये परऑक्साइड बॉन्ड है, ये कॉमन होगा, ठीक है, ये कॉमन होगा, इसमें भी कॉमन होगा, ठीक है। और ये तो एच टू ओ टू तो पता ही है हमें स्ट्रक्चर कैसा होता है एच टू ओ टू का, ये होता है कुछ ऐसे, ठीक है, एच और इधर की तरफ एच, इसमें भी ये कॉमन है, ये bond peroxide bond, peroxide linkage, इनकी वजह से इनको परऑक्सी एसिड्स या फिर परऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। तो हमने क्या देखा, रिएक्टेंट देख लिया, प्रोडक्ट देख लिया और रिएजेंट देख लिया। अब हमें पता यहाँ से ये चल गया ओवरव्यू देखने के बाद कि ये जो ऑक्सीजन है ना, ये परऑक्सी एसिड का या फिर परऑक्साइड का, यही ऑक्सीजन इन ये जो कार्बोनिल कार्बन है और उसका एक कोई सब्स्टिट्यूएंट है उसके बॉन्ड के बीच में इंसर्ट हो रहा है ऑक्सीजन, इंसर्ट, ऑक्सीजन इंसर्शन की वजह से हम इसको Baeyer-Villiger Oxidation या फिर ऑक्सीडेशन बोलते हैं। और सिंस ये Baeyer-Villiger एक, अ, साइंटिस्ट रहे हैं, बेयर और विलगर, तो उनके वजह से ये नाम है, ठीक है। तो ये चीज पता चल गया, हमें ओवरव्यू मिल गया एक Baeyer-Villiger का। अब हम मैकेनिज्म देखते हैं कि आखिर ये इंसर्शन होता कैसे है, या फिर जो Baeyer-Villiger रीअरेंजमेंट हम लोग बोलते हैं कभी-कभी, तो वो रीअरेंजमेंट बेसिकली होता है, वाकई होता है कि बस ऐसे ही रीअरेंजमेंट बोल दिया गया, मनगढ़ंत कहानी है, वो देखते हैं, ठीक है। तो उसको देखने के लिए हम लोग को मैकेनिज्म देखना पड़ेगा। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं मैकेनिज्म, ठीक है। हमारे पास क्या है, हमारे पास ये है कीटोन है, अनसिमेट्रिकल कीटोन है, ठीक है, अनसिमेट्रिकल कीटोन है, लेट से अनसिमेट्रिकल कीटोन है फॉर our clear understanding, क्योंकि हम अगर सिमेट्रिकल ले लेंगे तो हम लोग डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएंगे, ठीक है, कि कौन सा बॉन्ड ब्रेक होगा, मतलब कौन सा कार्बोनिल और सब्स्टिट्यूएंट का बॉन्ड ब्रेक होगा, ये डिस्टिंग्विश करने के लिए हम लोग अनसिमेट्रिकल कीटोन ले ले रहे हैं। या फिर मैं थोड़ा सा और स्पेसिफिकली ले लेता हूँ, कोई ये आर आर यूज करने की अलावा मैं यहाँ से ले लेता हूँ C six H five C double bond O C H three, ठीक है, इसको हम लोग एसिटोफिनोन बोलते हैं। अब हमने इसको ऐसे ट्रीट किया M C P B A metachloro per benzoic acid. इसका स्ट्रक्चर देख लो यार, है ना, बहुत सारे लोगों को क्या पता डाउट हो, स्ट्रक्चर इसका देख लो। बेंजोइक एसिड बोल रहा है, ठीक है, पहले तो बेंजीन ड्रॉ करो, ठीक है, फिर उसके बाद बोल रहा है कि per benzoic acid C double bond O O O और एच, पर एसिड हो गया ये, और मेटा पे क्लोरो है, it is as simple as that यार, है ना। यहाँ के कंपेरिजन में ये ऑर्थो, ये मेटा, उस पर क्लोरो है, यहाँ पे पर एसिड है, पर बेंजोइक एसिड, ठीक है, ये है M C P B A, ठीक है, ये हो गया। अब क्या होगा, ये जब किया हम लोगों ने ना, ये ऐसे दिया, तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि C six H five O C double bond O ये सी एच थ्री, ये एस्टर का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है, इस एस्टर का फॉर्मेशन हुआ, ठीक। अब अब जो मैं अभी बात कर रहा था आपसे कि क्या क्या हमें कैसे पता चलेगा कि भाई कौन सा बॉन्ड ब्रेक होगा, मतलब कार्बोनिल और कौन से सब्स्टिट्यूएंट के बीच में ऑक्सीजन का इंसर्शन होगा। कोई बोलेगा कि भाई ये भी तो हो सकता है C six H five C double bond O O और ये सी एच थ्री, ठीक है। कोई बोलेगा कि आपने इस बॉन्ड को पहले वाले केस में तोड़ा और इसके बीच में इंसर्शन करा दिया तो प्रोडक्ट आपको मिल गया लेट से ए, ठीक है। अब और ये लेट से बी, ठीक है, बी पाने के लिए मैं इस बॉन्ड को तोड़ूंगा तो हमें बी मिल जाएगा। तो how will you decide कि A will be major product sorry और B will be major product, ठीक है। वो चीज देखने के लिए हम लोग को क्लियरली मैकेनिज्म को देखना पड़ेगा, ठीक है। आइए देखते हैं मैकेनिज्म क्या होता है। मैकेनिज्म तो मैंने पहले ही स्लाइड में हेडिंग डाला था, एनीवे स्टार्ट करते हैं। मान लेते हैं कि ये हमारे पास, या फिर उसी से स्टार्ट करते हैं ना जो अभी एग्जांपल लिया था उसी से स्टार्ट करते हैं।
C six H five C double bond O, यहाँ पे सी एच थ्री, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या हुआ, हमने लिया हुआ है पर acid C H three C double bond O O O H. Since ये पर एसिड है, एसिड है, ये भी H plus लूज करना चाहेगा बाकी एसिड्स की तरह, ठीक है। जब ये H plus लूज करेगा, जब ये H plus लूज करेगा तो नन अदर देन ये लोन पेयर उस पर उसको अटैक कर लेगा, ठीक है। ऑक्सीजन का लोन पेयर उसको अपनी तरफ खींच लेगा, अटैच कर लेगा, तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा, ठीक है। नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा, मतलब मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ, देखो कि कुछ ऐसा सिचुएशन हो जाएगा, यहाँ से H हो जाएगा और सिंस इसने लोन पेयर दिया तो यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा, ठीक है। अब अब हमें पता है, हमें पता है कि क्या होता है जब ऐसी सिचुएशन बनने के बाद कुछ ऐसा सिस्टम होगा, ठीक है, मतलब कार्बन पे, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा और ये C S three. The moment this oxygen will see the positive charge having negative charge, it will immediately attack here, ठीक है। और हमें प्रोडक्ट क्या मिलेगा, मतलब इस स्टेप का product, not complete product as such, ठीक है। ये हो गया सी एच थ्री और यहाँ पे O, O और ये क्या है, O O C double bond O C H three, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? यहाँ तक मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होनी चाहिए भाई। यहाँ से न्यूक्लियोफाइल बना है ना, यहाँ पे इस सेंटर पे जो कि सुटेबल सेंटर है इस न्यूक्लियोफाइल के लिए, उस पर अटैक किया और यहाँ पे एक टेट्राहेड्रल, मतलब ये बॉन्ड ब्रेक करके एक कंपाउंड मिला, ठीक है। और फिर अगला स्टेप क्या होगा कि ये वाला बॉन्ड इधर की तरफ शिफ्ट करेगा, ठीक है। फिर क्या होगा, अब एक चीज और है, एक दो दो तरीके से इस वाले जो स्टेप है, ये वाला स्टेप, इसको दो तरीके से बताया जाता है। पहला चीज तो ये कि ये वाला बॉन्ड इधर की तरफ शिफ्ट करता है और यहाँ से एक अल्काइल ग्रुप नियरेस्ट कार्बन पे माइग्रेट करता है और रेस्ट ऑफ द थिंग ऐसे लीव करके डिटैच हो जाती है सिस्टम से और हमें रिजल्ट में इस तरह हमारा मिलता है, ठीक है। एक तो चीज ये हो गया। दूसरा चीज ये होता है कि ये जो लोन पेयर है, ये जो लोन पेयर है इतने बाजू बाजू में होते हैं कि इनके बीच में रिपल्सन बहुत ज्यादा होता है और ये बॉन्ड ब्रेक करके, मतलब बॉन्ड ब्रेक करते हैं यहाँ से और ये सिस्टम को निकल के बाहर जाना पड़ता है और यहाँ पे सिंस यहाँ पे वैलेंसी फ्री होती है तो इसको सेटिस्फाई करने के लिए ये अल्किल ग्रुप को यहाँ पे माइग्रेट करना पड़ता है और यहाँ पे जब ये अल्किल ग्रुप माइग्रेट करेगा, कार्बन की वैलेंसी फ्री होगी तो ये ओ एच वाला बॉन्ड इधर की तरफ शिफ्ट करेगा, ठीक है। दो तरीके हैं, मैंने बताया अभी दो, दोनों में से एक बार फिर से सुन लो कि पहला दो तरीके से लोग बताते हैं इसको। पहला ये है कि ये जो लोन पेयर्स हैं इस ऑक्सीजन पे, ये जो एडजेसेंट में दोनों ऑक्सीजन है, इनके ऊपर दो दो लोन पेयर है, ठीक है, दो लोन पेयर यहाँ, दो लोन पेयर यहाँ। इससे क्या होता है, ये लोन पेयर, ये lone pair, come on man, हम्म, ये लोन पेयर, ये लोन पेयर, ठीक है, और यहाँ दो लोन पेयर है। अब इन दोनों लोन पेयर्स में या फिर चारों लोन पेयर्स में इतना ज़्यादा रिपल्सन होता है कि ये बॉन्ड जो है, ये बॉन्ड ब्रेक करने लगता है, और ये बॉन्ड जैसे ही ब्रेक करता है, ऑक्सीजन की वैलेंसी, इस वाले ऑक्सीजन की वैलेंसी और इस वाले ऑक्सीजन की वैलेंसी, दोनों की वैलेंसी फ्री होती है। सिंस ये डिटैच होकर बाहर चले जाता है तो नन ऑफ our concern, ये वाला ग्रुप या फिर जो भी इस कार्बन से कोई एक ग्रुप माइग्रेट करके इस जो ऑक्सीजन है इसकी वैलेंसी फ्री हो चुकी है तो इसको सेटिस्फाई करने के लिए माइग्रेट करता है। अब जैसे ये यहाँ से माइग्रेट करता है, इस कार्बन की वैलेंसी फ्री हो जाती है, उसको सेटिस्फाई करने के लिए ये OH बॉन्ड इधर की तरफ शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरा चीज ये होता है, दूसरा तरीका जिसको समझाते हैं लोग कि ये OH बॉन्ड पहले इधर की तरफ शिफ्ट करता है, ठीक है, OH बॉन्ड जैसे शिफ्ट करता है, कार्बन के पास पांच वैलेंसी होने लगती है। अब कार्बन के पास पांच वैलेंसी होने की वजह से यहाँ से एक अल्काइल ग्रुप यहाँ से कार्बन को छोड़ के और यहाँ से नियरेस्ट ऑक्सीजन पे अटैक करता है, मतलब जाके ऐड हो जाता है, है ना, ऐड हो जाता है, और उसके रिजल्ट में यहाँ से ये बॉन्ड ऑक्सीजन, ये पेरोक्सी बॉन्ड को ब्रेक करके निकलना पड़ता है, इस ग्रुप को निकल के चला जाता है, और रिजल्ट में हमें दो अलग अलग कंपाउंड मिलते हैं, जो कि यहाँ से एक एस्टर बन चुका होता है अल्काइल ग्रुप के माइग्रेशन से, और एक यहाँ से एसिड बन जाएगा, ठीक है, वो भी एसिटिक एसिड, सिंपल, ठीक है। हम कोई सा भी एक करो फॉलो, कोई सा भी समझने के लिए आपके मैं दोनों बताया था, बाकी सम, कोई सा भी करो, आपको कोई एज सच कोई डिफरेंस आने वाला नहीं है प्रोडक्ट में। तो क्या होगा, ये बॉन्ड इधर की तरफ माइग्रेट करेगा और ये वाला ग्रुप इस पे जाके अटैच होगा और ये इधर की तरफ लोन पेयर अपना लेके, बॉन्ड पेयर लेके निकल जाएगा, ठीक है। तो हमें प्रोडक्ट में क्या मिलेगा, ये देखो सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, double bond O C H three, ठीक है, और यहाँ ओ है और C six C six H five, ठीक है। एक तो ये हो गया सी एच थ्री है ब्रो, हाँ ये ऐसे हो गया। दूसरा वाला स्पीसी क्या है, C H three C double bond O, यहाँ से ओ, इतना तो यहीं से निकला था, और वहां से ये जब डबल बॉन्ड इधर की तरफ आएगा तो ये ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज हो जाएगा, तो H plus के फॉर्म में वो छोड़ के चला जाएगा ऑक्सीजन को, वो आके यहाँ पे अटैच हो जाएगा, ठीक है। ये ऐसे बना। अब ये हमारा एस्टर बन गया, ठीक है, ये हमारा एस्टर बन गया और ये एक एसिड हुआ।
अब यहाँ पे कोई बोलेगा कि यहाँ पे तो दो पॉसिबिलिटी थी, यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी थी कि या तो ये फिनाइल ग्रुप माइग्रेट करता या तो मेथाइल ग्रुप माइग्रेट करता, लेकिन आपने फिनाइल को माइग्रेट कराया और बोला कि ये हमारा एस्टर, ये हमारा मेजर प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। मेजर नहीं, इससे, इस, इस ऑक्सीडेशन में या फिर इस रिएक्शन में एक ही प्रोडक्ट बनता है, वो depending upon which alkyl group is going to migrate predominantly, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं एक हमारे पास अल्काइल्स का जो माइग्रेशन का एक ऑर्डर होता होगा, ठीक है, वो एक्चुअल में एक ऑर्डर होता है जिसमें हम ये डिसाइड करते हैं कि जो कार्बन है उससे दो सब्स्टिट्यूएंट जो लगे हुए हैं उनमें से माइग्रेशन किसका पहले होगा, ठीक है। वो क्या होता है तो मैं आपको बता दूं कि वो माइग्रेशन होता है कि सबसे पहले तो फिनाइल रिंग माइग्रेट करेगी, ठीक है, फिर उसके बाद हाइड्रोजन माइग्रेट करेगा, ठीक है, और नहीं, अच्छा ठीक है, ये देखो और अच्छे से बताता हूं मैं। उससे पहले ये मैं बता दूं कि आपको ये जो दिया हुआ है ये तो कीटोन से हमने स्टार्ट किया था, ठीक है। अब अगर किसी केस में अल्डिहाइड दे दिया होता, जैसे मान लो अल्डिहाइड दे दिया होता यहाँ पे सी एस थ्री, ठीक है, C double bond O H, ठीक है, और यहाँ पे M C P B A meta chloro perbenzoic acid दे देता और बोलता कि प्रोडक्ट बनाओ हमें, ठीक है, प्रोडक्ट बना के दो। तो मैं आपको बता रहा हूं कि इस केस में अल्डिहाइड के केस में, अल्डिहाइड के केस में हमेशा आपको एसिड ही बन के आएगा, चाहे कोई सा भी अल्डिहाइड हो, ठीक है, चाहे कोई सा भी अल्डिहाइड हो। अल्डिहाइड अगर आपने Baeyer-Villiger में यूज किया तो आपको हमेशा एसिड मिल के ही आएगा, ठीक है। मतलब कहीं भी अगर अल्डिहाइड दिया हुआ है, ये की पॉइंट है, मैं बार बार बोल रहा हूं कि अल्डिहाइड अगर दिया हुआ है तो आपको अल्काइल ग्रुप की माइग्रेशन कराने की जरूरत नहीं है। आपको अगर अल्डिहाइड दिया हुआ है तो सीधा सीधा आप हाइड्रोजन का माइग्रेशन कराइए, एसिड बना के वहां से आगे बढ़िए, ठीक है। तो इससे अगर मैं, लेकिन यहाँ कीटोन के केस में, कीटोन के केस में हम लोग देख रहे थे कि हम लोग बात कर रहे थे कि कुछ माइग्रेशन का ऑर्डर होता होगा। मैं आपको बता दूं कि माइग्रेशन का ऑर्डर ऑब्वियसली होता है, वो ऑर्डर ये होता है कि सबसे पहले हाइड्राइड का माइग्रेशन होता है, उसके बाद फिनाइल का माइग्रेशन होता है और उसके बाद अल्काइल ग्रुप का माइग्रेशन होता है, ठीक है। ये हो गया, ठीक है, ये एक ऑर्डर है। ऑर्डर तो आपको बहुत सारे टीचर और भी अलग-अलग बताते हैं, लेकिन वो काफ़ी लंबा भी होता है। मैंने देखा है बहुत सारा लंबा होता है कि हाँ पहले ये थ्री डिग्री टू डिग्री या फिर बहुत सारा चीज़ बता, बताया जाता है, लेकिन मैं एक बहुत ही छोटे वे में आपको यहाँ से कन्फाइन कराऊंगा इस ऑर्डर को, है ना, एक मेमोरी में फिट करा दूंगा कि वो कभी नहीं भूलेगा और सारे क्वेश्चन आपके, अ, मोस्ट प्रोबेबली हो जाएंगे। वो कैसे, देखिए सबसे पहले तो हाइड्रोजन का शिफ्ट होगा, ठीक है, हाइड्राइड शिफ्ट होगा, चाहे किसी भी केस में अगर पॉसिबल है, अल्डिहाइड दिया हुआ है तो वहां से एसिड ही बनेगा, ठीक है, वहां से एसिड ही बनेगा। मतलब अगर अल्डिहाइड का कहने का मतलब मेरे क्या है कि यहाँ पे एक, यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है, एक ये एक ये, अगर मैं Baeyer-Villiger करा रहा हूँ तो, ठीक है, और ये पॉसिबिलिटी जैसे ही आपको दिखेगी, मतलब अल्डिहाइड जैसे ही आपको दिखेगा यहाँ से एसिड ही बनेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। इस वजह से मैंने अल्डिहाइड को सबसे ऊपर लिखा, सबसे आगे लिखा, ठीक है, और फिर उसके बाद फिनाइल रिंग लिखा, ठीक है, फिनाइल रिंग, और उसके बाद फिर, उसके बाद फिर अल्काइल ग्रुप। अब अगर मान लेते हैं कि हमें फिनाइल का बहुत सारा डेरिवेटिव दे दिया है ना, उन सब में हमें Baeyer-Villiger कराना है और उसमें ऑर्डर बताना है, हमें कहीं ना कहीं ऑप्टिमाइज करना है कि कौन सा प्रोसेस फास्ट होगा, किसमें ऑक्सीडेशन या फिर किसमें रीअरेंजमेंट जल्दी होगा, ठीक है, फिनाइल के बहुत सारे डेरिवेटिव में। अब हमें वो उसको कैसे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, तो उसके लिए, या फिर अल्काइल का बहुत सारा डेरिवेटिव दे दिया, उसमें सब में आ, हमें Baeyer-Villiger कराना है, तो वो कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे रेट करेंगे उसको। तो मैं आपको बता दूं कि जितना ज़्यादा जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा है, ठीक है, हम फिनाइल माइग्रेट कर रहे हैं, ठीक है। फिनाइल तो एक जैसे हमारा हो गया ना रूट टाइप का, कि फिनाइल का रूट माइग्रेट करेगा। अगर फिनाइल पे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगे हुए, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हुए, जो कि इलेक्ट्रॉन सप्लाई कर रहे हैं रिंग में, अगर ऐसे ग्रुप लगे हुए हैं, वैसे ग्रुप जैसे मान लेते हैं, एग्जाम्पल देते हैं, ठीक है, मान लेते हैं कि हमारे पास ये एक फिनाइल रिंग है, ये कीटोन बना रही है, ठीक है, सी एस थ्री, ठीक है, और एक और है हमारे पास फिनाइल रिंग जो कि कुछ ऐसा है, सी डबल बॉन्ड ओ, ये सी एस थ्री है, लेकिन इसके ऑर्थो पे लगा हुआ है ओ एच ग्रुप, ठीक है, या फिर एक और है उसके पैरा पे लगा हुआ है ओ एम ई ग्रुप लगा हुआ है, या फिर सी एस थ्री ग्रुप लगा हुआ है। तो ऐसे केस में मान लेते हैं इसको हम बी कहें, अगर इसको ए कहें, तो बी वाले में इसका माइग्रेशन, मतलब बी वाले का ये माइग्रेशन ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू। इससे भी अच्छा इजीली मैं ये समझाता आपको, इसकी यहाँ पे जो सब्स्टिट्यूएंट लगे हुए हैं ये दोनों फिनाइल वाले हैं, ठीक है, यहाँ पे भी फिनाइल रिंग लगी हुई है, ये फिनाइल है, ठीक है, और यहाँ पे मान लेते हैं कि यहाँ पे इसके ऑर्थो पे NO2 लगा हुआ है, ठीक है। अब आप देखो ये बी वाले कंपाउंड में दिक्कत हो रहा, हाँ बी वाले कंपाउंड में दोनों माइग्रेशन का चांसेस है, दोनों साइड फिनाइल रिंग लगी हुई है। अब अगर आपको कंपेयर करना है तो मैं बोलूंगा कि जिसमें जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, OH क्या है, डेंसिटी सप्लाई कर रही है इलेक्ट्रॉन की इधर की तरफ, और NO2 क्या है, डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ कर रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ कर रहा है, ये सप्लाई कर रहा है और ये विड्रॉ कर रहा है रिंग से। तो अगर ऐसी सिचुएशन आपके सामने आती है तो जो इलेक्ट्रॉन रिच होगा उसका माइग्रेशन ज़्यादा जल्दी होगा, मतलब इससे अगर प्रोडक्ट बनाना होगा आपको तो ये सी डबल बॉन्ड ओ यहाँ से ऐसे ये NO2 लिख दोगे और यहाँ ऑक्सीजन ये ये OH, ये प्रोडक्ट लिखोगे, मतलब ये एस्टर बना के रेडी करोगे। क्या हुआ इसमें, इस वाले ग्रुप का माइग्रेशन हुआ, इस वाले ग्रुप, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हुआ, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हुआ और इसमें ऑक्सीजन का इंसर्शन हुआ, ठीक है। मतलब अगर फिनाइल में भी दो तीन फिनाइल दे दिया गया, मतलब दो फिनाइल, अगर एक कीटोन की बात करें, कंपेयर करना हो कौन सा ग्रुप माइग्रेट करेगा, एक ही कीटोन पे दो दो फिनाइल रिंग लगे हुए हैं, दोनों के सब्स्टिट्यूएंट्स अलग अलग हैं, तो ऐसे केस में इलेक्ट्रॉन रिच जो होगा वो जल्दी माइग्रेट करेगा। वही सेम ट्रेंड इसमें अल्काइल ग्रुप में भी फॉलो होगा। अगर मान लेते हैं एक कीटोन में एक माइग्रेटिंग ग्रुप थ्री डिग्री दे दिया है, एक टू डिग्री दे दिया है, फिर वन डिग्री दे दिया है, तो सबसे पहले थ्री डिग्री का माइग्रेशन होगा, उसके बीच उसका बॉन्ड ब्रेक होगा और वहां पे ऑक्सीजन इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, उसका माइग्रेशन पहले होगा, वो जल्दी होगा, ठीक है। तो ये ऑर्डर है, बस आपको याद ध्यान ये रखना है इसको कि H का सबसे पहले माइग्रेशन होगा, मतलब कहीं भी अल्डिहाइड दिखा, ठीक है, तो हमें एसिड बना देना है फटाक से, ठीक। और अगर कहीं कीटोन दिखा तो हमें माइग्रेटरी एप्टीट्यूड फॉलो करना, वो भी P H H, H P H और आर का, ठीक है। मैं ये की पॉइंट लिख दे रहा हूं, अगर आपको कहीं एल्डिहाइड दिखा, ठीक है, अगर आपको कहीं एल्डिहाइड दिखा, आपको सीधा एसिड बनाना है, ठीक है, एसिड बनाना है। अगर आपको कीटोन दिखा, ठीक है, कीटोन दिखा, तो आपको माइग्रेटरी एप्टीट्यूड को ध्यान रखना है, जो कि हमने अभी डिस्कस किया था, एच, पी एच और आर का, ठीक है। अगर आपको डाई कीटोन दिख गया, वन टू डाई कीटोन, ठीक है, वन टू डाई कीटोन, आपको सीधा एनहाइड्राइड बना देना है, एनहाइड्राइड, अभी अब देखेंगे उसका भी एग्जांपल देखेंगे, एनहाइड्राइड बना देना है, ठीक है। तो मैंने अभी तक क्या बोला यहाँ पे कि ये की पॉइंट है, इसको आपको ध्यान में रखना है हमेशा Baeyer-Villiger टाइप का रिएक्शन कराने में, कि अगर एल्डिहाइड दिखे आपको, Baeyer-Villiger कराना है, आपको माइग्रेटरी एप्टीट्यूड के बारे में सोचना ही नहीं है, सीधा एसिड बना के छोड़ देना है। अगर आपको कीटोन दिखे तब आपको कहीं माइग्रेटरी एप्टीट्यूड का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। वन टू डाई कीटोन दिखे आपको, वन टू डाई कीटोन कैसा होता है, double bond C C double bond, यहाँ पे मान लेते हैं आर डैश, यहाँ पे आर। अब इसमें ना तुम चाहे इस वाले ग्रुप को माइग्रेट कराओ, चाहे इस वाले ग्रुप को माइग्रेट कराओ, ओवरऑल ये बॉन्ड इसी, इसी को ब्रेक होना है, तो ये ऑक्सीजन भाई बीच में इंसर्ट होगा, तो इसमें भी ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, सिंपली इस बॉन्ड को ब्रेक करना है, इस बॉन्ड को ब्रेक करना है, यहाँ ऑक्सीजन लगा देना है, ये एनहाइड्राइड बन के यही प्रोडक्ट होगा बस। चाहे उधर आर डैश कुछ भी हो, चाहे आर, आर कुछ भी हो, उससे हमको फर्क ही नहीं पड़ेगा, सीधा सीधा यही बन के रेडी हो जाएगा, ठीक है। अब आइए कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं जो कि अभी तक हमने कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था उसके बेसिस पे। तो पहला एग्जाम्पल हमारा ये है, अभी क्या है ये तो हमने भाई एग्जाम्पल में भी देख लिया था, जो प्रोडक्ट क्या नाम है मैकेनिज्म सीख रहे थे उसमें भी देख लिया था हमने, ठीक है। तो इसमें क्या है, सीधा है, फिनाइल रिंग का माइग्रेशन होगा और यहाँ पे C S three, ये प्रोडक्ट बन के आ जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ से H plus आएगा, यहाँ आएगा, ये पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस होगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज बाद में डेवलप हो जाएगा, और यहाँ से ये जो M C P B A है, M C P B A कैसा बना था ये, ठीक है, क्लोरो, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ ओ, यहाँ ओ माइनस, यहाँ से निकल के, और H plus, यही वाला H plus यहाँ आ गया है, ठीक है। अब ये माइनस चार्ज यहाँ अटैच हो जाएगा, ठीक है। अब अटैच होने के बाद फिर ये डबल बॉन्ड, अरे सॉरी OH बॉन्ड इधर की तरफ शिफ्ट करेगा और ये वाला ग्रुप इस पे माइग्रेट होगा, ये इधर बाहर निकल के चला जाएगा और ये हमारा प्रोडक्ट मिल के आएगा। और साइड प्रोडक्ट क्या होगा इसका, साइड प्रोडक्ट क्या होगा, ये क्लोरीन तो अटैच ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा यहाँ नहीं, मेटा पे है ना, ये क्लोरीन, ठीक है, C double bond O O H, metachloro benzoic acid, metachloro metachloro per benzoic acid से metachloro benzoic acid side product बना और हमें ये एस्टर मिल गया, ठीक है। अगला एग्जांपल देखते हैं जिसमें क्या है, हाँ यहाँ पे एक और नया कॉन्सेप्ट मिलने देखने को आएगा, आपको सीखने को मिलेगा। अब यहाँ पे हमने ना ये क्वेश्चन में स्टीरियो केमिस्ट्री मेंशन कर दी, बाकी Baeyer-Villiger ही कराना है, ठीक है। मेटाक्लोरो पर बेंजोइक एसिड ही है, कीटोन ही है, लेकिन एक एडिशनल फीचर इसमें ये ऐड कर दिया गया कि ये वाला कार्बन जो है ये कायरल है, ठीक है, ये कायरल है। अब कायरल होने में डाउट आ जाता है कि भाई अगर जब कायरल होगा तो कोई ग्रुप का माइग्रेशन होगा तो आफ्टर ऑल द स्टेप, ठीक है, आफ्टर ऑल ये जो स्टीरियोकेमिस्ट्री है इस सब्स्टिट्यूएंट की, इस रिएक्टेंट की, क्या वो भी चेंज होगी कि नहीं होगी, ठीक है। तो यहां से एक की पॉइंट लिख लो कि stereochemistry stereochemistry does not changes, does not changes, ठीक है। स्टीरियोकेमिस्ट्री डज not changes मतलब रिटेंशन होता है। अब ये चाहे ग्रुप ये माइग्रेट करे चाहे ये माइग्रेट करे, हमारा स्टीरियोकेमिस्ट्री जो है वो एज it is रह जाएगा, वो याद रखना Baeyer-Villiger में, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट इसको हमेशा याद रखना है, इसको हमेशा अगर स्टीरियो वाले रिएक्टेंट मिलते हैं Baeyer-Villiger कराने के लिए तो हमें वो पॉइंट नहीं भूलना है, ठीक है। मतलब अच्छा ये चीज हो गया। अब देखो इसमें माइग्रेशन करना है, अब देखो इसमें देखोगे अगर तो ये वाला कार्बन, ये वाला कार्बन कितने डिग्री है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन डिग्री, ये थ्री डिग्री है और ये कितना, ये वन डिग्री है। ऑब्वियस सी बात है इसका माइग्रेशन होगा, जब इसका माइग्रेशन होगा तो हमें प्रोडक्ट कुछ ऐसा आएगा, सी एस थ्री, यहाँ ओ, यहाँ सी और फिर ये एच, सी एस थ्री और यहाँ पे सी सिक्स एच फाइव, ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। अब क्या है, ये वाला आ गया, ये भी इजी है, ये भी इजी है, उसी तरीके का है। अब इसमें चांस किसका माइग्रेट करने का, एक इस वाले ग्रुप का, एक इस वाले ग्रुप का। और सिंस यहाँ पे दो डिग्री अल्काइल है, ठीक है, यहाँ पे आ, आ, ये एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, ये थ्री डिग्री अल्काइल है, ये टू डिग्री अल्काइल है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक करेगा और हमें प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा, ऐसा कुछ, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, कुछ ऐसा product C S three C S three, ठीक है, one two three four five six seven, six membered ring थी, एक ऑक्सीजन का इंसर्शन हुआ तो सेवन मेंबर्ड रिंग हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद ये आया हमारे पास, ये एक अच्छा अच्छा एग्जांपल है। ये क्या है, C S three C double bond O O O H, ठीक है, ये है। अब H plus लूज करेगा। अब आपको देखो, अब आपको देखो यहाँ पे इतना बड़ा सा ग्रुप दिया है, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए आपको यहाँ कुछ O दे दिया है, यहाँ दे दिया है। अब मैंने क्या बोला था, मैंने क्या बोला था यहाँ पे कि जैसे ही अल्डिहाइड दिखेगा आप एसिड बनाओगे और कुछ नहीं सोचोगे Baeyer-Villiger Oxidation में, ठीक है। यहाँ देखो ये अल्डिहाइड ग्रुप है, एक साइड तो ये लगा हुआ है, ठीक है, कार्बन, दूसरे साइड हाइड्रोजन लगा हुआ है। अब हम कुछ नहीं सोचेंगे इसमें, सीधा सा हम एसिड बना के और यहाँ से टाटा बाय बाय बोल के आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये ओ सी एस थ्री, इसमें तो कोई चेंज होने वाला नहीं है, ये सी एस थ्री, ठीक है, और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ और ये एच, ये अल्डिहाइड बना के, और साथ में जो साइड प्रोडक्ट होगा ये C S three C double bond O O H, acetic acid, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये रहा जो मैं अभी वन टू डाई कीटो की बात कर रहा था, ठीक है, वो रहा। अब चाहे यहाँ पे सी एस, यहाँ पे तो पहले चीज तो ये सिमेट्रिकल है, ये दोनों साइड, ये दोनों साइड सेम है, ठीक है, ये दोनों साइड सेम है। अगर ये सेम ना भी होता ना, अगर ये सेम ना भी होता, मान लेते इधर कोई बड़ा सा अल्काइल ग्रुप लगा होता, ठीक है, कोई बहुत बड़ा सा अल्काइल ग्रुप लगा होता, तो क्या करते तुम, इसको माइग्रेट करा देते, ठीक है, मतलब ये वाला बॉन्ड ब्रेक करते और इसको माइग्रेट करा देते और यहाँ पे चेंज हो जाता, मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन का इंसर्शन हो जाता। अगर इधर बड़ा ग्रुप लगा होता तुम इसको माइग्रेट कराते, ये वाला बॉन्ड को, मतलब दोनों ही केस में ये देख रहे हो, ये दोनों ही केस में बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, सिर्फ यही वाला, ठीक है। तो ऐसे केस में, ऐसे केस में ज्यादा नहीं सोचना है, नहीं सोचने का मतलब ये है C S three C C double bond O, यहाँ पे O C double bond O और ये सी एस थ्री, एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन कराओ, चाहे तुम ये सब्स्टिट्यूएंट माइग्रेट कराओ चाहे ये सब्स्टिट्यूएंट माइग्रेट कराओ, और अंत में टूटना इन्हीं दोनों कार्बन के बीच का बॉन्ड है, वहीं पे ऑक्सीजन को आना है, तो किसी का माइग्रेशन एप्टीट्यूड देखने का कोई मतलब नहीं है।
ठीक है। अब एक ये रहा, ये भी अभी से पहले ही बस खाली इसका जो रिएक्टेंट का फॉर्म है, ठीक है, वो चेंज कर दिया गया है तुम्हें डराने के लिए। बाकी इससे पहले हमने देख लिया है कि कैसे माइग्रेशन होता है, ठीक है। ये थ्री डिग्री कार्बन है, ये टू डिग्री कार्बन है, ऑब्वियस सी बात है थ्री डिग्री का माइग्रेशन जल्दी होगा, मतलब ये ऐसे, क्या दिक्कत आई इसमें, कोई दिक्कत आई क्या? ये वाला बॉन्ड को ब्रेक किया, ऑक्सीजन का इंसर्शन हो गया, खत्म कहानी, ठीक है। ये देखो, ये वाला थोड़ा सा मुझे ऐसा पहली बार तो मैंने भी ऐसा गलती किया था इसको देख के, ठीक है। ये ऑब्वियस सी बात है, मैं ऐसे देखूंगा ना तो मैं इसको माइग्रेट कराऊंगा और इसमें ऑक्सीजन को इंसर्शन करा दूंगा। मतलब यहाँ पे देखो एक वो दिया, एक यहाँ पे फिनाइल रिंग लगा हुआ है, यहाँ पे अल्काइल रिंग, अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, यहाँ पे फिनाइल ग्रुप लगी हुई, ठीक है। तो ऐसे केस में यहाँ पे कुछ बड़ा सा सब्स्टिट्यूएंट दे देगा कंफ्यूज कराने के लिए, और आपको लगेगा कि हाँ भाई ये वाला तो बड़ा है, इसको माइग्रेट कराओ, यहाँ पे ऑक्सीजन का इंसर्शन करा दो और ये प्रोडक्ट आके मिल जाएगा। लेकिन ये फिनाइल रिंग है तो यही, यही वाला बॉन्ड ब्रेक करेगा, मतलब हमें प्रोडक्ट कुछ ऐसा मिल के आएगा, ये phenyl ring as it is, ठीक है, ये ऑक्सीजन एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, सेवन मेंबर रिंग बनेगी ओवरऑल, एक दो तीन चार पाँच छः, नहीं गलत बन गया, हाँ ये सही है, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। और यहाँ पे इस वाले ग्रुप के क्या था, पोजीशन पे ओ ए सी था, ठीक है, ये बन के आया, और साइड में जो साइड प्रोडक्ट होगा वो तो होगा ही होगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा। अच्छा इसके बाद भी कोई क्वेश्चन, हाँ बस इतना ही क्वेश्चन था। मैंने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए थे थोड़े से अलग अलग कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किया था, ठीक है। और इस तरह से क्या हुआ, अच्छा हम लोगों ने आज क्या देखा, बहुत ही बहुत ही फेमस है ये Baeyer-Villiger, बहुत ही फेमस है, ठीक है। थोड़ा सा जो कंफ्यूजन इसमें होके है तो ये इजी, लेकिन कंफ्यूजन जो होता है वो इसकी वजह से होता है। वो क्या है, इसकी वजह से होता है, जो कि अक्सर बहुत लंबी सी सीरीज प्रोवाइड करा दी जाती है और कंफ्यूजन हो जाता है कि कौन किसके पहले कौन किसके बाद आता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ से देख लो, ये हेल्पफुल होगी, है ना, डेफिनेटली हेल्पफुल होगी, क्योंकि एच पी एच और मतलब हमने माइग्रेटरी पूरी एप्टीट्यूड को, पूरी सीरीज को सिर्फ तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, और तीन पार्ट का याद रखना ज़्यादा ईजी है एज कंपेयर टू आठ दस पार्ट्स अगर हैं तो उससे तो बहुत ईजी है ना। तो एच को सबसे पहले माइग्रेट कराओ, मतलब एल्डिहाइड वाला केस है तो, उसके बाद फिनाइल और अल्काइल ग्रुप में फिनाइल का प्रायोरिटी ज़्यादा होता है माइग्रेशन के लिए, ठीक है। तो ऐसे ये चीज़ आसान करा दी गई है। और फिर बाकी कुछ क्वेश्चन कराए गए हैं, मैकेनिज्म तो हमने देखा ही था, तो इसकी वजह से जो टफनेस हो रही थी इस मैकेनिज्म में समझने की, वो चीज़ सॉर्ट आउट हो गई है, ठीक है। बाकी आप लोग करते रहिए, प्रैक्टिस करिए इसमें, और कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग ज़रूर बताइए, हम लोग है ही हैं उसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो आग, बाकी अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ नए कॉन्सेप्ट इंटरेस्टिंग तरीके से प्रेजेंट करने के लिए। तब तक के लिए टाटा बाबा, थैंक यू।